हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAM JI की PATHSHALA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बढ़िया ढंग से चल रही होगी। दोस्तों, हम लोग upsssc PET के लिए स्पेशली जीएस है जिसको 50 क्वेश्चन है उसके प्रैक्टिस सेट को कर रहे हैं। एक अभी मैंने 2 दिन पहले प्रैक्टिस सेट डाला था और उसका रिस्पॉन्स ठीक रहा, मतलब सामान्य से थोड़ा ठीक रहा, परंतु उम्मीद है कि आपको पसंद आया भी होगा और आपने कमेंट भी किए हैं कि आपको पसंद आया है। तो ये जो प्रैक्टिस सेट है हम ऑल्टरनेट डेज पे करेंगे, एक दिन छोड़ के एक दिन। आज ये दूसरा प्रैक्टिस सेट है। टॉप क्वेश्चंस निकालने में थोड़ा समय भी लगता है और अच्छे से उन चीज़ों को एक्सप्लेन करने के लिए आ, पहले से चीज़ें भी बनानी पड़ती हैं, सब चीज़ें देखना पड़ता है। तो आज हमारा दूसरा प्रैक्टिस सेट है जिसमें वही उसी तरह से रहेगा, इतिहास, भूगोल वगैरह। तो बिना देरी किए हम लोग शुरू करते हैं, बट उससे पहले यदि आप चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा और अपनी अगर कोई बात है कमेंट इत्यादि वह करना ना भूलिएगा। तो पहला प्रश्न है हमारा, बिना देरी किए हम लोग शुरू करेंगे, ठीक है, अच्छे से। और सीरीज़ का नाम तो आपको पता ही है क्या है, पुष्पा राज सीरीज़। तो मतलब झुकने का कोई काम नहीं है। और आप लोगों को के पास अभी देखिए एक महीने का ही समय बचा हुआ है, तो जितना ज़्यादा आप अच्छे तैयारी कर लेंगे उतना ज़्यादा आप पेट में अच्छे से स्कोर कर पाएंगे। पहला हमारा प्रश्न है, यहाँ पे देखिए, इतिहास का पहला प्रश्न है। एक पुस्तक है किताब उल हिंद, है ना, इसके जो लेखक हैं वो कौन है? अलबरूनी। कौन है? अलबरूनी है। ये जो व्यक्ति हैं अलबरूनी, ये किसके साथ, निम्नलिखित में से किसके साथ भारत आया था? ये व्यक्ति किसके साथ भारत आया था? महमूद गजनवी, गौरी, मोहम्मद बिन कासिम या इनमें से कोई नहीं। तो अलबरूनी जो था वो एक विद्वान था, इस्लामिक स्कॉलर था। वह व्यक्ति महमूद गजनवी के साथ भारत आया था, ठीक है। और इसने जो ये पुस्तक किताब उल हिंद लिखा है, इसमें क्या लिखा है? उस समय के भारत के धर्म के बारे में, उस समय भारत के दर्शन के बारे में, उस समय भारत के आ, आ, जो त्योहार हैं, जो हमारे त्योहार हैं उनके बारे में लिखा, खगोल शास्त्र के बारे में बताया कि क्या खगोल शास्त्र है इत्यादि। इन सब चीज़ों पर इसने अपनी इस पुस्तक के बारे में लिखा है, किताब उल हिंद, ठीक है। <coughs> ये प्रश्न आपको समझ में आया होगा। अगला प्रश्न है हमारा, 1946 ईस्वी में गठित कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था। आप सबको पता है कि भारत में 1947 से पहले जो समय था, 1934 के आसपास से ये बात उठनी शुरू हो गई थी कि भाई भारत स्वतंत्र होगा तो मतलब कैसे यहाँ पर शासन होगा, कैसे यहाँ पर कानून का राज होगा, कैसे काम चलेगा। <coughs> तो उसमें पहले से विचार किया जाने लगा कि भाई कैसे कैसे असेंबली बनाई जाएगी या कुछ होगा, संविधान होगा, किस तरह होगा। तो ब्रिटिश सरकार से सब बातें रखी गई, ब्रिटिश सरकार से सब बातें बताई गई। तो उन्होंने समय समय पर अपने मिशन भेजे, अपने आयोग भेजे।
बट उन सबको इंडियन नेशनल कांग्रेस और भारत की उस समय की पार्टियों ने सबने ठुकरा दिया। बट आप सबको पता है कि संविधान बनाने के लिए संविधान सभा का निर्माण किया गया और उस संविधान सभा का प्रारूप क्या होगा, इस चीज़ को निर्धारित करने के लिए एक मिशन भारत आया था जिसका नाम था कैबिनेट मिशन। ठीक है, और ये कैबिनेट मिशन कब भारत आया था? 1946 में भारत आया था। अब ये जो कैबिनेट मिशन था ये तीन सदस्यीय एक मिशन था, <coughs> इसमें तीन सदस्य थे। अब इसमें ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके छोटे छोटे एग्जाम से लेकर बड़े से बड़े एग्जाम में आता है, पीसीएस तक के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो वो तीन सदस्य कौन थे? तो स्टेफोर्ड क्रिप्स भी थे, एल ए बी अलेक्जेंडर भी थे और लॉर्ड पेंथिक लॉरेंस थे, जबकि हेराल्ड विल्सन इस आ, मिशन के सदस्य नहीं थे। और इस मिशन के अध्यक्ष कौन थे आपके? इस मिशन के अध्यक्ष थे आपके पेंथिक लॉरेंस। अध्यक्ष कौन थे आपके? पेंथिक लॉरेंस थे। ये बात आपको ध्यान रखना। अगला प्रश्न है हमारा, बीस जून सत्रह सौ छप्पन को ब्लैक होल घटना निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में घटित हुई थी? ठीक है, अब आपको लग सकता है ब्लैक होल है तो यार ये ज्योग्राफी की बात है या ये आपकी भूगोल संबंधित तथ्य यहाँ पूछा गया है, पर ये देखिए क्या लिखा हुआ है, ब्लैक होल घटना, है ना, काल कोठरी है ना, इस तरह काल कोठरी ये घटना थी। ये आप सबको पता है कि भारत में जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने एंटर किया तो स्पेशली कहाँ से एंटर किया? बंगाल से एंटर किया। और बंगाल में जब ये लोग एंटर होने लगे तो उस समय वहाँ के नवाब कौन थे? नवाब थे सिराजुद्दौला। कौन? सिराजुद्दौला नवाब थे। तो उनके साथ में इनकी थोड़ी मतलब आप कह सकते हैं कॉन्फ्लिक्ट जैसा चल गया, वाद विवाद, लड़ाई झगड़ा, ये सब चीज़ें धीरे धीरे होने लगी थी। तो जो कलकत्ता शहर था, क्या था आपका कलकत्ता शहर था उस समय का, तो ईस्ट इंडिया कंपनी इसकी क्या करने लगी, किलेबंदी करने लगी कि हम इसको किलेबंद बनाएंगे, किलेबंदी करेंगे, इसको चारों तरफ से हम लोग सुरक्षित करेंगे, एक सुरक्षा घेरा बनाएंगे। तो इस चीज़ से परेशान होकर, इस किलेबंदी से परेशान होकर सिराजुद्दौला ने क्या किया था, 146 अंग्रेजों को, 146 अंग्रेजों को एक छोटी सी कोठड़ी में बंद कर दिया था, एक छोटे से कमरे में बंद कर दिया था। और अगले दिन जब उस कोठड़ी को खोला गया तो 146 में से मात्र 23 लोग ही उसमें जीवित पाए गए। मतलब इतने ज्यादा लोग, एक सौ तेईस, एक सौ छियालीस में से तेईस ही बचे, तो इतने सब लोग उसमें मारे गए। तो इस घटना को क्या कहा गया? इस घटना को कहा गया ब्लैक होल त्रासदी। ये आपको बात समझ में आई होगी। अगला प्रश्न है हमारा हिस्ट्री का, सविनय अवज्ञा आंदोलन के रूप में महात्मा गांधी ने दांडी मार्च कब निकाला था? तो देखो क्या था कि दांडी मार्च एक क्या था, नमक सत्याग्रह की तरह से था, नमक पर भी कानून लगता था, नमक सत्याग्रह था। तो गांधी जी ने क्या किया था, 12 मार्च 1930 को एक यात्रा निकाली, एक दांडी या एक यात्रा निकाली जिसको दांडी यात्रा कहा गया और ये साबरमती से निकाली गई थी, साबरमती आश्रम से निकाली गई थी, है ना, और दांडी तट तक निकाली गई थी। समुद्र तट है दान दांडी तट, है ना, और ये कहाँ पे है आपका? गुजरात में, ठीक है। वहां पे गई, वहां पे जाके जो नमक कानून था, है ना, इसको तोड़ा गया वहां पर जाकर के। और ये शुरू कब हुई थी? ये शुरू हुई थी 12 मार्च 1930 को। और ये कंप्लीट कब हुई? ये कंप्लीट हुई आपकी 6 अप्रैल 1930 को। तो ये पूरा का पूरा समय है। ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि भाई ये शुरू कब हुई, ये प्रश्न पूछा जाता है खत्म कब हुई, कहाँ से शुरू हुई, कहाँ पे खत्म हुई, ये सब अलग अलग प्रश्न हैं। और ये भी एक प्रश्न है कि किस आंदोलन का यह यात्रा हिस्सा थी, तो आपको बोलना पड़ेगा सविनय अवज्ञा आंदोलन का यह एक हिस्सा थी। अगला है, यहाँ पर है my experiments with the truth, इस पुस्तक के लेखक कौन है? My experiments with the truth, इस पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक हैं महात्मा गांधी। ये आपको बात याद है, ठीक है। अब पांच प्रश्न हमारे इतिहास के हो चुके हैं। अब पांच प्रश्न हमारे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के भी आने हैं, इंडियन नेशनल मूवमेंट के आने हैं, आंदोलन के आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। भारत में अली बंधुओं, शौकत अली और मोहम्मद अली ने किस आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो 1919, 1919 और 1920 में भारत में एक आंदोलन चला था जिस आंदोलन का नाम था खिलाफत आंदोलन। मैंने पहले ही बताया था कि जो तुर्की का खलीफा था उस खलीफा के समर्थन में इस आंदोलन को शुरू किया गया। अगला प्रश्न है हमारा, रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि, है ना, ये एक उपाधि थी जो अंग्रेजी शासन द्वारा, ब्रिटिश शासन द्वारा रविन्द्रनाथ टैगोर को दी गई थी कि नाइटहुड की उपाधि किसके विरोध में ये मतलब इसको वापस कर दिया गया। तो कैबिनेट मिशन नहीं, रॉलेट एक्ट नहीं, साइमन कमीशन नहीं, कब? जलियांवाला बाग संहार, है ना, 1919, 13 अप्रैल 1919 को जो जलियांवाला बाग संहार हुआ, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ जनरल डायर के आदेश पर, उससे अप्रसन्न होकर, उससे दुखित होकर क्या हुआ, रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि को वापस कर दिया। अगला प्रश्न है हमारा, वर्ष 1922 में महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को क्यों रोक दिया था? तो क्यों रोक दिया गया था? देखो, महात्मा गांधी का आ, जो प्रिंसिपल था किसी भी चीज को चलाने का, वो अहिंसा था कि भाई अहिंसा के माध्यम से हमको सब काम करने हैं। और आ, ये जो मतलब आपका असहयोग आंदोलन चल रहा था, इस असहयोग आंदोलन के दौरान क्या हुआ था कि गोरखपुर में एक स्थान है चौरा चौरी, है ना, गोरखपुर में एक स्थान है चौरा चौरी, वहां पर इस आंदोलन के दौरान मार्च निकाला जा रहा था और वहां पर जो मार्च निकालने वाली भीड़ थी उसने उग्र होकर हिंसा का प्रयोग किया और वहां पर पुलिस स्टेशन में सिपाहियों को जिंदा जला दिया, सिपाहियों को जिंदा जला दिया, जिसको आ, क्या कहा जाता है, चौरा चौरी घटना कहा जाता है, हिंसात्मक घटना कहा जाता है, ठीक है। इसी वजह से सब जो आपका असहयोग आंदोलन है इसको वापस ले लिया गया, ठीक है। बात समझ में आई?
ओके, अगला है यहाँ पर प्रशासनिक सुधार पर विचार के लिए साइमन कमीशन भारत कब आया था, है ना? साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो आपको पता होना चाहिए साइमन कमीशन जो था वो क्या कहा जाता था? व्हाइट मैन कमीशन कहा जाता था। व्हाइट मैन कमीशन, है ना? White man commission. White man commission कहने के पीछे क्या कारण था कि इसमें कितने सदस्य थे? इसके सदस्यों की संख्या थी आपकी सात। कितने? सात सदस्य थे और सातों के सातों कैसे थे? श्वेत थे। श्वेत यानी कि अंग्रेज थे। यानी कि अब ये किसके लिए था? देखो प्रशासनिक सुधार के लिए। आप भारत में प्रशासनिक सुधार करोगे, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स करोगे और उसके लिए जितने भी लोग आएंगे वो कहाँ से आएंगे? सब बाहर से आ रहे हैं, तो ये तो अन्याय है, कोई ना कोई तो भारतीय उसमें होना चाहिए था। तो उसमें कोई भी भारतीय नहीं था, इसी वजह से उस कमीशन का बहुत बड़े स्तर पर विरोध हुआ और वह फिर नारे लगे साइमन कमीशन वापस जाओ, साइमन कमीशन वापस जाओ। जिस आ, आ, विरोध में आ, लाला लाजपत राय के साथ में बहुत उग्र कार्य किए गए, लाठी उनके सिरों पर मारी गई और उसी में वो वीरगति को प्राप्त हुए। तो ये साइमन कमीशन 1928 में भारत आया था, यह बात आपको बहुत अच्छे से याद रखना। अगला प्रश्न है, पूना समझौता किससे संबंधित है? तो पूना में एक समझौता हुआ था, किनके बीच में? गांधी जी के बीच में, है ना, और अंबेडकर के बीच, अंबेडकर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के बीच में और गांधी जी के बीच में एक समझौता हुआ था जो भारतीय दलित वर्ग से संबंधित था। कब हुआ था? 1932 में, 1932 में समझौता हुआ था। प्रश्न ये तीनों ही पूछे जा सकते हैं कि किससे संबंधित था, किन किन के बीच में हुआ और कब हुआ। ये तीनों ही प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। अगला हमारा देखो यहाँ पर, अब हम भूगोल की तरफ आगे बढ़ते हैं। भूगोल है ना, क्योंकि भूगोल से प्रश्न आने हैं। तो क्या है यहाँ पर, क्या पूछा गया है कि यू आकार की घाटियां कहाँ पे पाई जाती है? जो वैली होती है वो यू आकार की, इस तरह की यू आकार की घाटियां कहाँ पाई जाती हैं? तो जो हिमानी होती है ना, हिमानी है ना, हिमानी जहाँ मतलब हिम नदियाँ होती हैं उनको हिमानी कहा जाता है। तो हिमानियाँ जब चलती हैं तो और अपना रास्ता तैयार करती हैं, हिम नदी जब चलती है तो जब अपना रास्ता तैयार करती है तो जिस प्रकार की घाटियों का निर्माण होता है वो कैसी घाटियाँ होती हैं? यू आकार की घाटियाँ होती हैं हिमानी के दौरान, हिमानी में। ये अगला प्रश्न है, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस एक राज्य से होकर नहीं गुजरती? आपको मैं एक बात समझाऊं, आपको मैं एक बात बताऊं, देखिए अगर ये भारत का मैप है, ये भारत का मैप है, तो आपको पता होना चाहिए जो कर्क रेखा है वो भारत के लगभग मध्य भाग से गुजरती है, है ना, भारत के मध्य भाग से वो होकर इस तरह से गुजरती है। तो कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कितने? आठ राज्यों से होकर गुजरती है। सबसे पहले अगर आप देखो तो सबसे पहले वो गुजरती है गुजरात से। कहाँ से? गुजरात से। गुजरात के बाद आता है आपका राजस्थान, ठीक है। राजस्थान के बाद आता है आपका एमपी। एमपी के बाद अगर कोई स्थान आपका आता है तो आता है छत्तीसगढ़। कौन सा? छत्तीसगढ़।
छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ के बाद आता है आपका झारखंड। झारखंड के बाद आपका आता है कौन सा? वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल के बाद आपका जो स्थान आता है वो आता है त्रिपुरा, ठीक है, त्रिपुरा, त्रिपुरा, और उसके बाद आपका स्थान आता है मिजोरम, ठीक है, मिजोरम। तो सबसे पहले गुजरात, मतलब पश्चिम से पूर्व की तरफ जाएंगे तो ये क्रम भी आपसे पूछ सकता है कि पश्चिम से पूर्व या पूर्व से पश्चिम। तो गुजरात आता है, राजस्थान, एमपी आता है, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, है ना, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो ये आठ राज्य हो जाते हैं। पूर्व से देखेंगे तो मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। तो इन आठ राज्यों से होकर के गुजरती है और लगभग भारत के मध्य भाग से होकर गुजरती है। जो ये कर्क रेखा है, अगर इसको देखा जाए तो ये साढ़े तेईस डिग्री, कितना? साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश है। क्या है? उत्तरी अक्षांश है। तो ये भारत के मध्य भाग से होकर गुजरता है। तो अभी आप देखो छत्तीसगढ़ से भी जा रही है, झारखंड से भी जा रही है, त्रिपुरा से भी जा रही है, मणिपुर से यह नहीं जा रही है। यही हमारा उत्तर इसमें हो जाए। अगला प्रश्न है, भारत के उत्तरी मैदान में किस मिट्टी का विस्तार सर्वाधिक है? तो आपको पता है कि भारत का जो मैदान है, उत्तरी मैदान है, वो किन कारणों से बना है? वो नदियों के द्वारा लाई गई मिट्टी के द्वारा बना है। नदियां जो अपने साथ में अवशिष्ट लाई, इकट्ठा किया, मिट्टी, पत्थर, बालू, वो इकट्ठा किया, उसकी वजह से ही ये उत्तर भारत के मैदान बने हैं। और उस मिट्टी का नाम क्या है? उस मिट्टी का नाम है जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मृदा, ठीक है, वो कही जाती है जलोढ़ मृदा। अगला प्रश्न है, बेंगुला धारा किस महासागर की शीतल धारा? शीतल मतलब क्या है कि भाई ठंडी जलधारा है। बेंगुला धारा किस उसकी है? तो ये हो जाएगा आपका दक्षिण अटलांटिक महासागर। दक्षिण अटलांटिक महासागर की ये एक शीतल धारा है, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भूमध्य रेखा के सर्वाधिक निकट है? अब आपको थोड़ा सा मैं समझाने का प्रयास करता हूँ। मानो ये क्या है, ये पूरी पृथ्वी है, ठीक है, और भूमध्य रेखा क्या है? जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, ये जीरो डिग्री अक्षांश। भारत, आपको भारत की स्थिति पता होनी चाहिए। अगर आप देखो ये जीरो डिग्री याम्योत्तर है, ठीक है, जीरो डिग्री आपकी देशांतर रेखा। तो भारत का जो स्थान है, जो भारत अवस्थित है, वो उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। अगर देखा जाए अक्षांशीय अक्षांशीय विस्तार देखा जाए तो उत्तरी गोलार्ध में है, यानी कि ऊपर की तरफ है। और अगर पूर्वी पश्चिम में देखा जाए तो किधर है आपका, किधर है आपका, ये पूर्वी गोलार्ध में है। तो यहाँ पर कहीं इस तरह से हमारा भारत अवस्थित है, ठीक है। तो आपको बात समझ में आई। तो ये यहाँ पर भूमध्य है। अब इतना आपको क्लियर हो गया, मैं इसको हटाता हूँ। अब हम भारत की तरफ चलते हैं, ठीक है, अब हम भारत की तरफ चलते हैं।
अब हम भारत की तरफ चलते हैं। ये रहा हमारा भारत का प्यारा नक्शा, ठीक है, ये हमारा भारत का प्यारा नक्शा। मान लेते हैं कि कहीं यहाँ पर ये हमारी जीरो डिग्री अक्षांश भूमध्य रेखा है, ठीक है, विषुवत रेखा कहते हैं, इंग्लिश में इक्वेटर इसको कहा जाता है। तो अब यहाँ पर पूछा गया है कि इन चारों में सर्वाधिक निकट कौन है, सर्वाधिक निकट कहाँ है? तो अभी सबसे पहले देखते हैं इंदिरा पॉइंट जो है, तो यहाँ पर अंडमान और निकोबार हैं, तो निकोबार में जो सबसे इधर नीचे पॉइंट है ये आपका इंदिरा पॉइंट है। कौन सा? इंदिरा पॉइंट है, इंदिरा पॉइंट है ये वाला आपका। उसके बाद कन्याकुमारी तो आपका यहीं पर है, ठीक है, यहाँ पर मान लीजिए हमारा कन्याकुमारी, कन्याकुमारी है। उसके बाद मिनिकॉय है, तो यहाँ पर हमारा लक्षद्वीप है। तो इसी में एक द्वीप आपका कौन सा है? मिनिकॉय है, मिनिकॉय, मिनिकॉय द्वीप है आपका। और अगाती द्वीप भी आपके लक्षद्वीप का ही हिस्सा है। तो अब आप खुद देख करके बता सकते हैं कि कौन सा स्थान भूमध्य रेखा के सर्वाधिक निकट है। तो ये देखो सबसे नीचे क्या है, निकट कौन सा है? इंदिरा पॉइंट। और इंदिरा पॉइंट ही भारत का दक्षिणतम स्थान है, दक्षिणतम स्थान है, तो ये आपको याद होना चाहिए, इंदिरा पॉइंट इसका उत्तर हो जाएगा। बात समझ में आई होगी, अच्छा लग रहा होगा। अब बढ़ते हैं हम लोग अर्थव्यवस्था की ओर। इधर अर्थव्यवस्था की ओर बढ़ते हैं। क्या बोल रहा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था के तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन-कौन से सेवा क्षेत्र सम्मिलित होते हैं, ठीक है। तो देखो भारतीय अर्थव्यवस्था में तीन क्षेत्र होते हैं, ठीक है। पहला क्षेत्र आपका प्राथमिक क्षेत्र होता है जिसमें कृषि वगैरह आ जाती है, दूसरा हमारा विनिर्माण क्षेत्र होता है, और तीसरा हमारा सेवा क्षेत्र होता है, है ना, सेवा क्षेत्र होता है। तो इसमें क्या बोला जा रहा है कि तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी आ, सेवाएं सम्मिलित होती हैं। तो तृतीयक जो क्षेत्र है वो सेवा क्षेत्र होता है, यानी कि सर्विसेज उसमें दी जाती हैं। तो इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, कौन कौन सा आता है? परिवहन एवं संचार, होटल, खनन एवं उत्खनन, वानिकी एवं मात्स्यिकी। तो परिवा परिवहन एवं संचार, परिवहन की क्या होती है कि भाई यहाँ पर परिवहन की सेवा उपलब्ध नहीं है, तो किसमें आ गया आपका? परिवहन में आ गया। संचार की सेवा, होटल की सुविधा सेवा, तो ये ए और बी ऑप्शन है, ये आपके किस में आ जाएंगे? सेवा क्षेत्र में आ जाएंगे। तो उत्तर हो जाएगा आपका सी, एक और दो। आप पूछेंगे खनन एवं उत्खनन और वानिकी और मात्स्यिकी, तो मैंने आपको पहले ही पढ़ाया था, शायद आपको याद हो, लेखपाल में किसी ने पढ़ा होगा। तो वानिकी और मात्स्यिकी ये कृषि एवं उसकी सहायक क्रियाओं में आती हैं, ये किस में आ जाएंगे? आपके प्राथमिक क्षेत्र में आ जाएंगे। और खनन एवं उत्खनन भी आपका प्राथमिक क्षेत्र में ही आ जाएगा, कृषि वाले में। तो उत्तर हो जाएगा हमारा एक और दो। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसमें क्या आ जाएगा आपका? रंगाराजन समिति भुगतान संतुलन बिल्कुल सही, कोई पोरिया समिति तो बैंकिंग सेवा सुधार, आ, नान आ, नानजूनदपा समिति रेलवे किराया, और रेखा समिति निर्यात एवं आयात का सरलीकरण। ये बिल्कुल यहाँ पर गलत लिखा हुआ है। ये जो है आपका, ये आपकी जो संबंधित है।
ये संबंधित है आपकी अप्रत्यक्ष कर से। किससे? अप्रत्यक्ष कर से, इनडायरेक्ट टैक्सेस से संबंधित है। निर्यात एवं आयात का सरलीकरण इसमें नहीं होगा, यह बात आपको ध्यान रखना। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा आ, ये निम्नलिखित में से किसे मानव विकास सूचकांक है ना, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो होता है उसमें शामिल किया जाता है। देखो अगर आपको कोई भी जानकारी निकालनी है, कोई भी डेटा आपको निकालना है, तो उसमें आप लोग क्या करोगे, उसमें कोई ना कोई मानक तो आप रखोगे ना कि भाई हम इन कसौटी पे इन चीज़ों को खरा मतलब कसेंगे, देखेंगे कि भाई इन इन आधारों, कुछ तो आधार बनाना पड़ेगा ना। मान लिया आपको आ, आ, कक्षा में बच्चों का चयन करना है, तो ऐसे थोड़ी है कि भाई तू आ जा, तू आ जा, तू आ जा, तो ऐसे थोड़ी होगा। आप कुछ ना कुछ आधार रखोगे, यानी कि आधार क्या हो सकता है, लंबाई आधार हो सकता है, ठीक है, बुद्धिमानी आधार हो सकता है, या और भी को, और भी कोई आधार हो सकते हैं। तो कुछ ना कुछ आधार होता है, कोई ना कोई मानक जरूर होता है। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो है इसको बनाने के लिए मैं आपको एक बात बताता हूँ। दो बहुत बड़े अर्थशास्त्री हुए, एक तो हुए आपके अमर्त्य सेन। कौन? अमर्त्य सेन, जो भारत के बहुत प्रसिद्ध है, अमर्त्य सेन, है ना, अमर्त्य सेन हुए नोबेल पुरस्कार। और दूसरे हुए आपके महबूब उल हक, महबूब उल हक, है ना। ये दो व्यक्ति हैं, इन दोनों व्यक्तियों ने मिलकर के बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी मानव विकास सूचकांक के निर्माण में। और मानव विकास सूचकांक में प्रति व्यक्ति आय देखी जाती है वास्तविक वास्तविक यानी पर कैपिटा इनकम देखी जाती है। यानी कि किसी व्यक्ति का विकास हुआ, ये इस बात से भी तो पता लगेगा कि भाई उसकी इनकम कितनी बढ़ रही है, ये भी एक है। दूसरी बात है जीवन प्रत्याशा। जीवन प्रत्याशा होती है जीवन जीने की इच्छा, है ना, जीवन जीने का समय। अगर जीवन जीने की मतलब इच्छा बढ़ रही है, समय बढ़ रहा है, तो आदमी खुशहाल है, उसका विकास हो रहा है। और तीसरा है वयस्क साक्षरता, कितने लोग लिटरेट हो रहे हैं, कितने लोग पढ़ रहे हैं। इन तीनों का आपस में एक संबंध भी है। तो इन तीनों मानकों पर कसा जाता है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को, तो ये सभी इसके उत्तर हो जाएंगे। अगला प्रश्न है हमारा ये, निम्नलिखित में से किसे आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक माना जाता है? तो आपका सीधा उत्तर हो जाएगा क्या? Adam Smith. एडम स्मिथ को आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक माना जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, हिंदू समृद्धि दर का संबंध किस समृद्धि दर से है? तो ये एक मतलब ऐसे फैक्चुअल क्वेश्चन टाइप है, आपको डायरेक्टली याद रख लेना। हिंदू समृद्धि दर का संबंध सकल राष्ट्रीय आय से है और इस कॉन्सेप्ट को देने वाले कौन थे? प्रोफेसर राजकृष्ण थे। कौन थे? प्रोफेसर राजकृष्ण थे, जिन्होंने हिंदू समृद्धि दर का कॉन्सेप्ट दिया था और उन्होंने बताया था कि इसका संबंध राष्ट्रीय सकल आय से, सकल राष्ट्रीय आय से है। आगे चलते हैं, अब देखते हैं भारतीय संविधान के प्रश्न एवं लोक प्रशासन के। पहला क्वेश्चन है, दिसंबर 1946 को संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? अब आपको एक बात पता होनी चाहिए कि संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई थी वो 9 दिसंबर को हुई थी, 9 दिसंबर 1946 को हुई थी, जिसमें आपके अस्थायी अध्यक्ष चुने गए थे। ठीक है, अस्थायी अध्यक्ष कौन चुने गए थे, इसका जवाब मुझे कमेंट में जरूर देंगे। उसके बाद 11 दिसंबर को दूसरी बैठक हुई, ठीक है, 11 दिसंबर को दूसरी बैठक हुई जिसमें स्थायी सदस्य अध्यक्ष चुने गए, वो कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और 13 दिसंबर को, है ना, 13 दिसंबर को एक और बैठक हुई 1946 में ही, उसमें क्या किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने? क्या हुआ था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने एक उद्देश्य प्रस्ताव रखा था। क्या रखा था? उद्देश्य प्रस्ताव रखा था। उद्देश्य प्रस्ताव का मतलब ये था कि हमारा उद्देश्य क्या होगा, किन किन पॉइंट्स को ध्यान में रखकर हम संविधान को बनाएंगे। तो एक उद्देश्य प्रस्ताव रखा था, जो उद्देश्य प्रस्ताव आगे चलकर के प्रस्तावना के रूप में, भारत की जो प्रेम्बल है, कॉन्स्टिट्यूशन की प्रेम्बल है, वो प्रस्तावना के बारे के रूप में या उद्देशिका के रूप में वो बनाया गया, उसको चुना गया। तो यहाँ पर पूछने वाले ने डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया है कि दिसंबर 1946 को संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था, तो ये हो जाएगा आपका जवाहरलाल नेहरू। अगला प्रश्न है हमारा, अटॉर्नी जनरल यानी कि भारत का महान्यायवादी भारत सरकार को कानूनी सलाह प्रदान करता है। मैंने आपको कल मतलब लास्ट वाले उसमें बताया था कि जो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया होता है, भारत का महान्यायवादी होता है, वो सरकार का वकील होता है, भारत सरकार का वकील होता है, है ना। और सभी तरह की न्यायिक सलाह देना या सरकार की तरफ से कोर्ट में पेश होना, ये सब काम वही करता है। तो यहाँ पर पूछा गया कि अटॉर्नी जनरल भारत सरकार को कानूनी सलाह प्रदान करता है, जबकि राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है। तो जिस मैंने आपको बताया था कि यदि आप सेंटर का सिस्टम, संघ का सिस्टम अच्छे से पढ़ लेंगे तो राज्य का सिस्टम पढ़ने में आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, बस आर्टिकल ही चेंज होंगे, बाकी बहुत हद तक चीज़ें सेम है और पदों के नाम में परिवर्तन होगा। तो सेंट्रल लेवल पर जो काम अटॉर्नी जनरल करता है, स्टेट लेवल पर वही काम एडवोकेट जनरल करता है। अटॉर्नी जनरल को महान्यायवादी कहा जाता है हिंदी में, और एडवोकेट जनरल को महाधिवक्ता कहा जाता है। क्या कहा जाता है? महाधिवक्ता कहा जाता है। तो महाधिवक्ता जो होता है वह राज्य सरकार को कानूनी मामलों में सलाह देता है। अगला प्रश्न है हमारा, संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था? तो आपसे पूछा जाएगा कि संविधान सभा का भाई अध्यक्ष कौन था, तो आप बता देंगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। पर ये क्वेश्चन कॉमन है, पर ये क्वेश्चन कॉमन नहीं है कि संवैधानिक सलाहकार कौन था। अब संवैधानिक सलाहकार कौन होगा? जिसे संविधान की बहुत समझ होगी, जिसे कानून की बहुत समझ होगी। और कहा जाता है कि ये जो बी एन राव थे, है ना, बी एन राव थे, इन्होंने लगभग 60 देशों के संविधान को बहुत अच्छे से स्टडी किया था, इसलिए किसी भी प्रकार के कानूनी सलाह की जरूरत पड़ेगी, संवैधानिक सलाह की जरूरत पड़ेगी, तो इसलिए एक व्यक्ति को नियुक्त करना पड़ेगा जिस व्यक्ति का नाम था आपका बी एन राव। अगला प्रश्न है हमारा, अनुच्छेद 108 के तहत राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा एवं राज्यसभा की संयुक्त बैठक आहूत की जाती है, उसकी अध्यक्षता कौन करता है? देखो कई बार ऐसा रहता है कि लड़ाई झगड़े होना आम बात है। आप सबको पता है कि आ, मतलब संसद के किसी भी सदन में आ, किसी भी बिल को या विधेयक को पेश किया जा सकता है। मानो कि राज्यसभा में पेश हुआ तो राज्यसभा में पास होगा, उसके बाद लोकसभा में जाएगा, लोकसभा में चर्चा होगी, वहां से पास होगा और वहां से पास होने के बाद वो राष्ट्रपति जी के पास जाएगा, राष्ट्रपति जी उस पर साइन करेंगे, उसके बाद वो विधेयक अधिनियम में परिवर्तित होगा, या आप अंग्रेजी में कहना चाहें वो बिल आपके लॉ में परिवर्तित हो जाएगा, वो कानून बन जाएगा आपका, ठीक है, वो आपके एक्ट में परिवर्तित हो जाएगा। परंतु कई बार ऐसा होता है, दूस, दूसरी भी कंडीशन सुन लीजिए, राज्यसभा में आ सकता है, लोकसभा से पारित होकर साइन हो सकता है, या लोकसभा में आ सकता है बिल, वहां से पास होकर राज्यसभा जाएगा, राज्यसभा से पास होकर राष्ट्रपति के पास जाएगा। ये एक कॉमन प्रक्रिया है। परंतु कई बार ऐसा हो सकता है कि लोकसभा किसी बिल को लाए और पास करके राज्यसभा के पास भेज दे, है ना, और राज्यसभा उसको मानने से मना कर दे कि भाई हम इस पे कुछ नहीं करते, ना तो हम इस पे कोई फैसला लेंगे, ना इस पे डिस्कशन करेंगे, मतलब एक झगड़े जैसी स्थिति हो जाए, या राज्यसभा में कोई बिल आए, राज्यसभा से पास हो जाए और लोकसभा उस चीज के लिए अड़ जाए, है ना, मतलब कि एक विवाद की स्थिति हो जाए, तो वहां पर एक बिचौलिए की भूमिका किसी न किसी को निभानी पड़ेगी। तो बिचौलिए की भूमिका कौन निभाते हैं वहां पर? राष्ट्रपति महोदय निभाते हैं। और बिचौलिए की भूमिका निभाने के साथ साथ ही भारत में प्रभावी होता है आपका आर्टिकल 108, जो संयुक्त अधिवेशन है ना, संयुक्त अधिवेशन या संयुक्त बैठक की बात करता है। जब दो आदमियों की लड़ाई होती है, दो पक्षों की लड़ाई होती है, तो वहां पर क्या किया जाता है, वहां पर कहा जाता है कि बैठ के भाई अपने लड़ाई झगड़ा सुलझा लो, ऐसे कोई फायदा नहीं है, समझौता कर लो। तो उसी चीज के लिए लोकसभा और राज्यसभा को एक जगह लाया जाता है। अब लाया जाएगा, चलो लेके आ गए कि भाई चलो बैठ गए, उधर से भी आ गए, उधर से भी आ गए। अब सबसे बड़ा झगड़ा शुरू हो जाएगा कि इस बैठक के दो अध्यक्ष तो नहीं होंगे कि लोकसभा वालों को लोकसभा वाला लेके बैठ जाएगा, राज्यसभा वालों को राज्यसभा वाला लेके बैठ जाएगा, ऐसा तो नहीं होगा। या तो राज्यसभा का सभापति यानी कि उपराष्ट्रपति उसको लेके बैठे, उसकी अध्यक्षता करे संयुक्त अधिवेशन की, या कौन करे, लोकसभा अध्यक्ष उसकी अध्यक्षता करे। तो ऐसे में आर्टिकल 108 कहता है कि यदि राष्ट्रपति द्वारा संयुक्त अधिवेशन या संयुक्त बैठक का आह्वान किया जाता है, आहूत यानी कि बुलाई जाती है, तो ऐसे में अध्यक्षता कौन करेगा, लोकसभा अध्यक्ष अध्यक्षता करेंगे। बात समझ में आई? वहां पर बैठकर अपने लड़ाई झगड़े सॉल्व किए जा सकते हैं। ये जो संयुक्त अधिवेशन का जो प्रकरण है, इसको हमने ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया है, ये बात आपको ध्यान रखना, ये हमने ऑस्ट्रेलिया से लिया है, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, 2 अक्टूबर उन्नीस को सर्वप्रथम पंचायती राज का शुभारंभ कहाँ से हुआ था? तो जो भारत में पंचायती राज का जिक्र है वो डीपीएसपी यानी कि संविधान के चौथे भाग में जिसमें राज्य के नीति निदेशक तत्व हैं, उस नीति निदेशक तत्व के दौर के अनुच्छेद 40 में पंचायती राज का जिक्र किया गया है। परंतु नीति निदेशक तत्व सरकारों के लिए या विधा विधायी संस्थाओं के लिए केवल और एक केवल परामर्श है कि आप कल्याणकारी राज्य की स्थापना करने के लिए क्या कीजिए, आप कल्याणकारी राज्य की स्थापना करने के लिए ये काम कीजिए। तो लिख तो मूल संविधान में गया है, परंतु उसको संवैधानिक दर्जा मिला सन उन्नीस सौ बानवे में जाकर तिहत्तरवां संविधान संशोधन के पूरे भारत में पंचायती राज सिस्टम को लागू किया गया, त्रिस्तरीय पंचायती राज सिस्टम को लागू किया गया। परंतु इससे पहले ही कुछ कुछ जगहों पर ये पंचायती राज सिस्टम इंप्लीमेंट किया गया और भारत में राजस्थान वो पहला राज्य है जहां पर 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान में एक जिला है नागौर, है ना, और एक गांव है बगदरी गांव। कौन सा? बगदरी गांव। इस बगदरी गांव में प्रथम बार पंचायती राज का शुभारंभ किया गया था 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। उसके बाद ठीक 9 दिन बाद 11 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज सिस्टम को लागू करने वाला दूसरा राज्य आंध्र प्रदेश बना। कौन सा बना? आंध्र प्रदेश बना। तो पूछा जाएगा पहला राज्य कौन सा है तो राजस्थान है, दूसरा राज्य कौन सा है तो आंध्र प्रदेश है। तारीखें हैं 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ राजस्थान के नागौर जिले का बगदरी गांव, और दूसरा राज्य है आपका आंध्र प्रदेश 11 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज सिस्टम वहां पर लागू किया। ठीक है, बात समझ में आई। अब चलते हैं हम लोग साइंस की तरफ। ठीक है, साइंस की तरफ चलते हैं। साइंस के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। देखो प्राणी जगत है ना, प्राणी जगत, एनिमेलिया, एनिमेलिया आपने क्लासिफिकेशन क्लासिफिकेशन पढ़ा होगा, वर्गीकरण पढ़ा होगा, तो आपको ये चीज़ें थोड़ा बहुत तो याद होंगी टेंथ क्लास में कि प्राणी जगत का आ, विभाजन किया जाता, आपको फाइलम पढ़ाए जाते थे, है ना, प्रोटोजोआ, है ना, इस तरह से करके आपको पढ़ाया गया होगा। तो प्राणी जगत के वर्गीकरण में निम्नलिखित में से कौन सा संघ यानी कि फाइलम नहीं है? तो मोलस्का आपने जरूर पढ़ा होगा, रज्जु की यानी कॉर्डेटा आपने पढ़ा होगा जिसमें रीढ़ की हड्डी होती है, प्रगुही आप प्रगुही है, और एनालिडा, एनालिडा भी आपने पढ़ा होगा, रज्जु की भी आपने पढ़ा होगा, मोलस्का भी आपने पढ़ा होगा, पर प्रगुही कोई भी संघ नहीं होता है, ये आपको ध्यान रखना, ठीक है, ये उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, स्वतंत्र रूप से गिर रही एक वस्तु की गति डैश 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 गति का उदाहरण है। अगर कोई वस्तु स्वतंत्र रूप से गिर रही है तो उसमें आ, कैसी मतलब गति होगी? एक समान त्वरित गति होगी, असमान त्वरित गति होगी, स्थिर वेग होगा या स्थिर चाल होगी? तो पहली बात तो यह है आपका वेग की तो बात ही खत्म हो गई, चाल की तो बात ही खत्म हो गई, वहां पर त्वरण की बात आएगी, त्वरित, त्वरित है ना, गति की बात हो रही है, तो कैसी गति होगी? देखो त्वरित त्वरित सेम है, तो एक समान होगी या समान होगी? ऐसे थोड़ी होगा <coughs> कि अगर 20 किलोमीटर से गिर रही है तो 1 किलोमीटर बहुत स्पीड में आई, उसके बाद वो फिर धीरे हो गई, फिर तेज हो गई, ऐसा तो नहीं होगा ना। तो एक समान होगी और इवन धीरे धीरे बढ़ती ही चली जाएगी, है ना। जब भी होगी एक समान त्वरित वहां पर गति का उदाहरण देखना मिलेगा स्वतंत्र रूप से गिर रही वस्तु। अगला है उत्तल और अवतल दर्पण। देखो उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण आपने कुछ इस तरह पढ़े होंगे। ये जो दर्पण है उत्तल दर्पण अवतल दर्पण है, ये किस तरह के दर्पण के उदाहरण है? तो ये गोलीय दर्पण के उदाहरण है, ये आपको याद रखना। अगला प्रश्न है हमारा, दाब का एसआई मात्रक, जो दाब होता है, प्रेशर होता है, उसका एसआई मात्रक क्या होता है आपका? पास्कल होता है। ये चीज आप बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से क्या सबसे अधिक संपीड्य है? संपीड्य का मतलब क्या है कि जिसको आप ज़्यादा से ज़्यादा दबा सकते हैं, प्रेशराइज कर सकते हैं। तो अगर मैं आपको कहूँ, अगर मैं आपको कहूँ कि आपको लोहे की एकदम ठोस छड़ को दबाना है, ठीक है, किसी चीज़ में हाथ में रख के और आपको दबाना है किसी आ, उस तरह से करके यंत्र में करके ऐसे दबाना है, तो आप कुछ हद तक उसको दबा पाएंगे, ठीक है। अब दूसरी बात है, आपने किसी उसी बर्तन में करके आपने द्रव को दबाया तो आप थोड़ा और दबा पाएंगे, बट आप तीसरा आपको कहा गया गैस को दबाने के लिए, वायु को दबाने के लिए, तो आप वायु को बहुत हद तक इन तीनों के कंपैरिजन में सबसे ज़्यादा किसको दबा पाएंगे? गैस को दबा पाएंगे। तो निम्नलिखित में सबसे अधिक संपीड्य क्या है? तो सबसे अधिक संपीड्य है आपका गैस, ठीक है। तो अभी तक हमने देख लिया क्या आपका हिस्ट्री, आपका इंडियन नेशनल मूवमेंट, आपका भूगोल, आपकी अर्थव्यवस्था, साइंस और क्या देख लिया आपका संविधान देख चुके। अब हम बात करते हैं हमारा सामयिकी का, यानी कि करंट अफेयर्स की बात करते हैं, ठीक है। सीधी बात, नो बकवास वाले प्रैक्टिस सेट हैं, जितनी जल्दी कंप्लीट हो सकते हैं उतनी जल्दी, और आपको बहुत सारी चीज़ें इसमें समझ में आती भी होंगी। तो आप सबको पता है कि 21 जून को, कब? 21 जून को हर साल, 21 जून को हर साल अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। तो इस बार जो हमने, इस बार 2022 में जो हमने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया वो कौन सा था? तीसरा, चौथा, आठवां या दसवां? तो इस बार जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस था वो हमारा आठवां योग दिवस था, आठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस था। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में गुस्तावो पेट्रो किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? ये बने हैं आपके कोलंबिया। कोलंबिया के नए राष्ट्रपति बने हैं आपके गुस्तावो पेट्रो।
अगला हमारा प्रश्न है, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के तट पर दुनिया का सबसे बड़ा पौधा 180 किलोमीटर खोजा गया, जिसका नाम क्या है? तो जिसका नाम है आपका पेसिडोनिया ऑस्ट्रेलिस। क्या है? पेसिडोनिया ऑस्ट्रेलिस। अब आपको मैं एक बात बताऊं, और अब आपको लग रहा होगा यार 180 किलोमीटर लंबा, मतलब ऐसे लेंथ में, ऐसे लेंथ में नहीं, अगर 180 किलोमीटर लंबा पेड़ होता तो कब का खोजा जा चुका होता। ये इस तरह से 180 किलोमीटर के क्षेत्रफल में इस तरह से <coughs> फैला हुआ है, 180 किलोमीटर की लंबाई है। अब ये क्या चीज है? जो ये पेसिडोनिया ऑस्ट्रेलिस है, ये एक तरह का सी ग्रास है, समुद्री घास है। तो वहां पर कोई गया नहीं होगा, परंतु ये अब इतना बड़ा पेड़ है, एक ही पेड़ है जो 180 किलोमीटर तक विस्तृत है और माना जाता है इस पेड़ की, मतलब जो जांच में पाया गया है, इस एज, इस पेड़ की जो आयु है वो सैंतालीस सौ साल है। कितनी? सैंतालीस सौ साल है। <coughs> तो आपको ये चीज याद रखनी है। अगला प्रश्न है हमारा, प्रतिवर्ष विश्व शरणार्थी दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व शरणार्थी दिवस मनाया जाता है आपका 20 जून को। तो 20 जून को विश्व शरणार्थी दिवस, 1 जून को, इक्कीस जून को आपका क्या मनाया जाता है? 21 जून को आपका अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में कौन सी आ, कौन भारतीय व्यक्ति अमेरिकन टेलीकॉम कंपनी वेरिजॉन के नई सीईओ बने हैं? कौन व्यक्ति है? नितेश्वर खन्ना है, सौम्या नारायण संपत है, अतुल महेश्वरी है, या आपका दीप दयाल चावला है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका सौम्या नारायण संपत। सौम्या नारायण संपत को अमेरिकन टेलीकॉम कंपनी वेरिजॉन का सीईओ है ना, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है। ये बात आपको ध्यान रखना, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, आईएमडी द्वारा वैश्विक जारी प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2022 है ना, वैश्विक जारी आ, द्वारा जारी, सॉरी <laughs> यहाँ गलत है, आईएमडी द्वारा जारी वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2022 में भारत का कौन सा स्थान पाया गया है? तो पैंतीसवां, सैंतीसवां, इकतालीसवां, छियालीसवां, तो सैंतीसवां स्थान वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक में भारत को मिला है। ये बात आपको ध्यान रखना। अगला प्रश्न है, किन दो शहरों के बीच में भारत गौरव योजना के तहत देश की पहली प्राइवेट ट्रेन संचालित की गई? आपको पता है कि भारत की पहली एक प्राइवेट ट्रेन संचालित की गई जिसका संचालन पूरी तरह से प्राइवेट कंपनी कर रही है। तो वो जगह कौन सी है, कहां से कहां उसको चलाया गया? तो वो दो स्टेशन थे, कोयम्बटूर से शिरडी। कोयम्बटूर से शिरडी के बीच में ये भारत गौरव योजना के तहत पहली प्राइवेट ट्रेन को चलाया गया।
ओके, अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में केंद्र सरकार ने भारतीय सेना में चार साल हेतु युवाओं की भर्ती करने के लिए कौन सी योजना लॉन्च की है? तो इसका तो बताने की जरूरत नहीं है, अग्निपथ योजना। ठीक है, अगला प्रश्न है, हाल ही में कौन सी कौन सिगरेट पर चेतावनी छापने वाला दुनिया का पहला देश बन गया? आपने देखा होगा कि सिगरेट की जो डिब्बी होती है उस पर तो कहीं ना यहाँ पर मतलब एक कैंसर पीड़ित एक व्यक्ति का फोटो छपा रहता है, ठीक है, वो पी पी के यहाँ से निकाल ले धुआं, यहाँ से कभी यहाँ से ऐसे ऐसे करके वो पूरा उसका इंतजाम हो जाता है, उसका फोटो छाप रखते हैं, उसमें बोलते हैं कि भाई कैंसर है, धूम्रपान है, जीवन के लिए हानिकारक है, सौ चीज़ें उसमें लिखी रहती हैं, पर फिर भी आदमी उस पर ध्यान नहीं देता और खूब छल्ले उड़ाता है जा जा के ऐसे स्टाइल में। भारतीय सिनेमा ने पूरा स्टाइल करके दिखाया है इसको, मतलब अगर मुंह में सिगरेट नहीं तो हीरो नहीं है, तो इस तरह से करके चीज़ों को दिखाया गया। परंतु इस चीज़ को तो व्यक्ति दरकिनार कर सकता था, पर यदि सिगरेट पर ही चेतावनी छपी हो तो जब वो जलेगी तो ऐसे ऐसे धुआं जब निकलेगा और वो चेतावनी दिखेगी तो कुछ ना कुछ तो फर्क पड़ेगा। <coughs> तो इनमें से कनाडा जो देश है, कनाडा देश ने सिगरेट पर ही चेतावनी, वैधानिक चेतावनी को छाप दिया है। ये बात करने वाला विश्व का पहला देश बन गया। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में महान भारतीय व्यक्ति हरिचंद का उनसठ वर्ष की आयु में निधन हो गया। वो क्या थे? धावक थे, गायक थे, लेखक थे या पत्रकार थे? तो हरिचंद जो थे वो एक रनर थे, एथलीट थे, धावक थे। ये बात आपको याद रखनी। ठीक है, अब ये बात हो गई। अब हमारा प्रश्न आ जाता है आपका जनरल अवेयरनेस के, जो स्टैटिक जीके या जीके जैसा है। तो इसमें पहला प्रश्न है, ग्रीन मफलर, हरा मफलर, ठीक है, किस प्रदूषण से संबंधित है? तो अगर आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा ग्रीन मफलर संबंधित है तो आपको सीधे बोल देना है ध्वनि प्रदूषण से। परंतु क्यों? आप सबको एक बात बताऊं मैं, जो हमारी गाड़ियां होती हैं उन गाड़ियों में आवाज़ को कम करने के लिए एक यंत्र का प्रयोग किया जाता है जिसको मफलर कहा जाता है। ठीक है, मफलर। अब आपको मफलर तो वो याद आया होगा केजरीवाल वाला, खो खो वाला, वो मफलर नहीं है, एक यंत्र भी होता है, मफलर है जिसका मैकेनिज्म कुछ ऐसा रहता है कि वो गाड़ी से निकलने वाले ध्वनि को बहुत हद तक कम कर देता है, बहुत हद तक कम कर देता है, तो उसको मफलर कहा जाता है। परंतु फिर भी अब गाड़ियों में तो लगा हुआ है, परंतु अब किसी शहर में एक हज़ार या दस हज़ार या एक लाख या दस लाख या करोड़ गाड़ियाँ हों और वहाँ पर ध्वनि प्रदूषण हो रहा हो, तो ऐसे में एक नई टेक्निक निकाली गई है, नीम के और अशोक के पेड़ों को लगाया जाता है ग्रुप्स में। इसमें नीम के और अशोक अशोक के पेड़ों को आपके ग्रुप्स में लगाया जाता है, ग्रुप्स में लगाया जाता है और उनकी वजह से क्या होता है, ध्वनि प्रदूषण कहीं ना कहीं नियंत्रित होता है। तो मफलर क्या काम कर रहा है गाड़ी के अंदर? ध्वनि प्रदूषण का काम कर रहा है। और हमने ध्वनि प्रदूषण को कम करने के लिए जगह-जगह पर, स्थान-स्थान पर, कॉलोनीज में, सड़कों किनारे नीम के और अशोक के पेड़ों का ग्रुप बनाया।
ये भी काम क्या कर रहा है, ध्वनि प्रदूषण को कम करने का, बट कैसा है, ग्रीन है, हरा भरा है, तो हरा भरा है और मफलर का काम कर रहा है, इसलिए ये ग्रीन मफलर है। तो ग्रीन मफलर किस लिए काम आ रहा है आपका, ध्वनि प्रदूषण कम करने के काम आ रहा है। अगला प्रश्न है हमारा, यमुना एक्सप्रेसवे है ना, बहुत प्रसिद्ध है यमुना एक्सप्रेसवे। तो यमुना एक्सप्रेसवे किन किन के बीच में है? तो यमुना एक्सप्रेसवे आपका ग्रेटर नोएडा टू आगरा या आगरा टू ग्रेटर नोएडा आप कह सकते हैं। लंबाई है इसकी एक सौ तिरसठ दशमलव पाँच किलोमीटर, कितनी? एक सौ तिरसठ दशमलव पाँच किलोमीटर, ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है हमारा, किस विश्व धरोहर स्थल को मुगलों का कब्रिस्तान कहा जाता है? तो हुमायूं के मकबरे को क्या कहा जाता है? मुगलों का कब्रिस्तान कहा जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, ज्ञानपीठ पुरस्कार सर्वप्रथम किसको दिया गया था? ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और समय समय पर पूछा जाता है। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के लिए दिया जाने वाला सर्वोत्तम पुरस्कार है। भारत में साहित्य के लिए दिया जाने वाला सर्वोत्तम या सर्वोच्च पुरस्कार है, इससे ऊपर पुरस्कार नहीं है। और भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में 22 भारतीय भाषाओं का जिक्र किया जाता है। तो इन 22 की 22 भाषाओं में से किसी भी भाषा में कोई भी व्यक्ति यदि साहित्य लिख रहा है और उसका साहित्य बहुत बेहतर है तो उस व्यक्ति को चुन करके ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। सब इसकी स्थापना हुई थी 1961 में, पर पहला पुरस्कार 1965 में दिया गया था जी शंकर कुरूप को। किसको? जी शंकर कुरूप को, जो मलयालम लैंग्वेज में अपना साहित्य लिखते थे, ठीक है, मलयालम में अपना साहित्य लिखते थे, ज्ञानपीठ पुरस्कार जी शंकर कुरूप। अगला प्रश्न है हमारा, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन कब हुआ था? तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन हुआ था आपका 1993 में, उन्नीस सौ तिरानवे में। अगला प्रश्न है हमारा, a century is not enough, एक शताब्दी काफी नहीं, ये किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? तो ये सौरव गांगुली की आत्मकथा है, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। अगला प्रश्न है हमारा, सबसे पहले महिला का नाम बताइए जिसे नोबेल पुरस्कार मिला था। तो सबसे पहली महिला और एकमात्र महिला जिसको नोबेल, सबसे पहली महिला जिनको नोबेल पुरस्कार मिला वो थी मैडम मैरी क्यूरी, है ना, जिन्होंने रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी, है ना। और दूसरी बात है, इन्होंने अपने पति के साथ मिलकर सब खोजें की। ये अकेली महिला ऐसी हैं जिनको फिजिक्स में और केमिस्ट्री में दोनों में नोबेल प्राइज मिला है। तो विश्व की पहली महिला या सबसे पहली महिला जिन नोबेल प्राइज मिला वो थी मैडम मैरी क्यूरी। अगला प्रश्न है हमारा, इस विश्व संस्था को विश्व बैंक की उदार ऋण खिड़की के रूप में जाना जाता है? तो ये है आपका IDA, international development association, international इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन संघ, है ना, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ I D A, I D A, इसको क्या कहा जाता है? उदार ऋण की खिड़की। आराम से वहां पर विकास के लिए लोन दे देती है ये अंतर्राष्ट्रीय विकास की खिड़की, ये अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ। अगला प्रश्न है भारतीय मुद्रा का नया प्रतीक। अब देखो पहले अलग प्रतीक था, अब प्रतीक क्या है? ये वाला रुपए को इस तरह से दिखाया जाता है, डॉलर को इस तरह दिखाया जाता है, ये प्रतीक हैं। तो डॉलर को ऐसे दिखाते हैं, तो यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पर रुपए को ऐसे दिखाया जाता है। तो रुपए का जो ये प्रतीक है, जो डिजाइन है, इसको डिजाइन करने वाला व्यक्ति कौन है? तो उसको डिजाइन करने वाले व्यक्ति हैं उदय कुमार, ठीक है, ध्यान रखना है। और अंतिम प्रश्न है, प्रिटोरिया किस देश की कार्यपालिक पालिक राजधानी है? देखो किसी भी देश में सामान्यतः उस देश की एक ही राजधानी रहती है, परंतु दक्षिण अफ्रीका ऐसा देश है जिसकी तीन राजधानियां हैं, जिसमें उसकी कार्यपालिका यानी कि एग्जीक्यूटिव राजधानी तो ये हो गई आपकी प्रिटोरिया, उसके बाद न्यायिक राजधानी अलग है और विधायी राजधानी अलग है। विधायी राजधानी मतलब जैसे हमारी विधायी और न्यायिक कार्यपालिक तीनों राजधानियां नई दिल्ली है आप, ठीक है, वहां पर कानून बनते भी हैं, वहां पर आपकी देश की सर्वोच्च अदालत भी है, ठीक है, और वहां पर आपकी कार्यपालिका की भी सारी मतलब शक्तियां रहती हैं, सारे कार्य होते हैं। परंतु ये जो दक्षिण अफ्रीका है इसकी तीन राजधानियां हैं। मैं लिख ले लिख देता हूं, आप लोग नोट कर लीजिए, ठीक है। दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका। सबसे पहले लिख देते हैं प्रिटोरिया। प्रिटोरिया कैसी राजधानी है आपकी? कार्यपालिक राजधानी, कार्यपालिक राजधानी। दूसरा यहाँ पर लिख देते हैं न्यायिक, और तीसरा यहाँ पर लिख देते हैं विधायी, विधायी, ठीक है। तो जो केप टाउन है आपका वो इसकी विधायी राजधानी है, और जो ब्लोमफोंटेन है, ब्लोम फोंटेन, ब्लोमफोंटेन वो आपकी न्यायिक राजधानी है। तो प्रिटोरिया आपका कार्यपालिक राजधानी, ब्लोमफोंटेन आपका न्यायिक राजधानी और केप टाउन आपका विधायी राजधानी है। तो ऐसा एकमात्र देश है जिसकी तीन राजधानियां हैं। तो ये सारे प्रश्न आपके रहे, उम्मीद कर रहा हूँ बहुत जल्दी जल्दी आपके प्रश्न हो गए होंगे। तो हर एक दिन छोड़कर आपको ये चीज़ें मिलेंगी, आप अच्छे से पढ़ते रहिए। उम्मीद कर रहा हूँ आपको सब चीज़ें समझ में आ रही होंगी। और भी आपके कुछ सुझाव हो तो आप बताइए। इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे RAM JI की PATHSHALA, आप आ, आप देख रहे थे कौन सी? पुष्पा राज सीरीज। झुकना नहीं है बिल्कुल भी, पढ़ते रहना है। जय हिंद, जय भारत।